हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपके लिए क्लीनिंग टिप्स लेके आई हूँ। ये क्लीनिंग टिप्स आपके बहुत काम आने वाले हैं। अगर आप इन टिप्स को यूज़ करेंगे तो आपके समय की भी बचत होगी और आपका काम भी आसान हो जाएगा। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन दबा दें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अगर आपको ऐसे ही किचन टिप्स और देखनी है या क्लीनिंग टिप्स और देखनी है तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
आज आपके लिए मैं एक ऐसा स्प्रे लेके आई हूँ। इस स्प्रे से आप सारे घर की सफाई कर सकते हैं, वो भी बहुत कम मेहनत में। तो चलिए स्प्रे बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी में पानी लिया है और एक छोटा चम्मच बेकिंग सोडा डाल दिया और दो चम्मच हम इसमें वाइट विनेगर डालेंगे और इसके बाद हम दो छोटे चम्मच डिश वॉश डालेंगे। तो हमारा स्प्रे बनके बिल्कुल तैयार हो गया। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और एक स्प्रे बॉटल में भर लेंगे। तो ये मैंने स्प्रे बॉटल ली है, इसमें हम भर लेंगे। तो देखिए मैंने स्प्रे बॉटल में भर लिया। आपके पास जो भी स्प्रे बॉटल पड़ी है, जैसे कॉलिन की है या दूसरी भी कोई स्प्रे बॉटल पड़ी है, आप उसमें भर लें। इससे हम टाइल्स की भी सफाई कर सकते हैं। जो किचन में टाइल्स होती हैं उनकी सफाई कर सकते हैं। जो गैस के पीछे जो टाइल्स होती हैं उनमें ऑयल के छींटे चढ़ जाते हैं या दूसरी भी ऑयली चीज़ें चढ़ जाती हैं और वो टाइल्स ऑयली ऑयली हो जाती हैं। तो इस स्प्रे से हम उनको भी साफ़ कर सकते हैं। तो मैं आपको करके भी दिखाती हूँ। पहले तो हम टाइल्स पे स्प्रे कर लेंगे। स्प्रे करने के बाद हम जो लोहे वाला जो बर्तन साफ़ करने का होता है वो हम लेंगे और इसको इस तरीके से घिस देंगे। ये बड़ी आसानी से जिद्दी से जिद्दी दाग होते हैं जो ऑयल के, वो भी निकल जाते हैं। इसमें टाइम नहीं लगता और ये झटपट भी साफ़ हो जाता है। तो इस तरीके से घिस दें। तो दोस्तों इस स्प्रे से आप कोई भी चीज़ साफ़ कर सकते हैं। जैसे मैं और भी चीज़ें साफ़ करके दिखाऊंगी, ऑयली चीज़ भी और ऐसे नॉर्मल जो दूसरी चीज़ें होती हैं जैसे कबर्ड हैं वो भी आप साफ़ कर सकते हैं, या दूसरी और चीज़ें हैं वो भी आप इस स्प्रे से साफ़ कर सकते हैं। लेकिन साफ़ करने से पहले आप इस स्प्रे बॉटल को हिला लें, उसके बाद आप उससे स्प्रे करें। आप पहले सारे में स्प्रे कर लें और बीच बीच में थोड़ा थोड़ा स्प्रे करते जाएं और इसको साफ़ करते जाएं। अब हमारी टाइल्स साफ़ हो गई हैं। इसके बाद हम गीला कपड़ा लेंगे और उससे टाइल्स को क्लीन कर देंगे। तो ये मैंने गीला कपड़ा ले लिया है। इसके बाद हम सारी टाइल्स को पोंछ देंगे।
जब गीले कपड़े से टाइल्स अच्छे से साफ़ हो जाए तो आप एक सूखा कपड़ा ले लें और उससे टाइल्स को साफ़ कर दें। तो आप देख ही सकते हैं हमारी टाइल्स एकदम साफ़ हो गई हैं, एकदम क्लीन दिखने लगी हैं और ये चमकने भी लगी हैं। तो आप इस तरीके से थोड़े थोड़े दिन में अपनी टाइल्स साफ़ कर सकते हैं। इसी स्प्रे से हम चिमनी भी साफ़ कर सकते हैं। तो दे, आप देख ही सकते हैं हमारी चिमनी कितनी गंदी हो रही है, ये ऊपर से भी कितनी गंदी हो रही है और ये ऑयली ऑयली भी हो रही है। तो ये देखिए हमारी चिमनी कितनी ऑयली हो रही है। तो चिमनी को भी मैं आपको साफ़ करके दिखाऊंगी। तो चिमनी पर भी हम इसी तरह स्प्रे कर देंगे और उसके बाद हम एक स्क्रब लेंगे, और या जो भी आपका लोहे वाला लेना है तो आप वो भी ले सकते हैं या स्क्रब भी ले सकते हैं। तो मेरी चिमनी का जो शीशा है वो स्क्रैच प्रूफ है, तो मैं जो लोहे वाला होता है वो मैं ले लूँगी। आप वो ग्रीन वाला स्क्रब भी ले सकते हैं, उससे भी बड़े आराम से साफ़ हो जाएगी। तो इस तरीके से स्प्रे करते जाएं और इसको साफ़ करते जाएं। तो देखिए हमारी चिमनी कितनी गंदी हो रही थी, ये बिल्कुल साफ़ भी हो रही है, ये आसानी से साफ़ हो रही है और इसमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये बड़े आसानी से साफ़ हो जाएगी। तो आप स्प्रे करते जाएं और चिमनी को साफ़ करते जाएं। जब भी आपको किचन की डीप क्लीनिंग करनी है तो आप इस तरीके से स्प्रे बना लें और सारी चीज़ें इससे साफ़ कर लें। तो साफ़ होने के बाद हम इसमें भी हम गीला कपड़ा लेंगे और इससे पहले सारी गंदगी हटा देंगे और उसके बाद हम इसको भी हम सूखे कपड़े से साफ़ करेंगे। अब चिमनी के शीशे को हम नीचे की तरफ से भी साफ़ करेंगे और चिमनी को हम सारी नीचे की तरफ से भी अच्छे से साफ़ कर लेंगे। और फ़िल्टर को हमें निकाल के साफ़ करना है, तो वो मैंने पहले ही वीडियो में बताया हुआ है फ़िल्टर को साफ़ करना कि हमें कैसे साफ़ करना है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, तो आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो नीचे से भी इस तरीके से साफ़ कर लें। उसके बाद देखेंगे कि आपकी चिमनी एकदम क्लीन हो गई है और एकदम साफ़ दिखने लगी है। तो आप थोड़े थोड़े दिन में साफ़ करते रहें जिससे कि आपकी चिमनी ज़्यादा गंदी ना हो। तो देखिए हमारी चिमनी बिल्कुल साफ़ हो गई है और एकदम क्लीन हो गई है। इसका जो कांच है, जो शीशा है, वो एकदम साफ़ हो गया है।
और इसके जो फ़िल्टर हैं वो भी मैंने आपको बता ही दिया है कि उसको कैसे क्लीन करना है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, वो भी बड़े आसानी से साफ़ हो जाते हैं। अब मैं गैस स्टोव साफ़ करना बताऊंगी और इसी स्प्रे से हम गैस स्टोव साफ़ करेंगे। अगर आप इसी स्प्रे से गैस स्टोव साफ़ करेंगे तो आपका गैस स्टोव एकदम मिरर क्लीन हो जाएगा और एकदम साफ़ दिखने लगेगा। गैस के ऊपर भी हम स्प्रे कर देंगे और एक ग्रीन वाला स्क्रब लेंगे, उसकी हेल्प से हम इसको साफ़ कर लेंगे। तो इस तरीके से आप क्लीन कर लें। गैस स्टोव में तो और बिल्कुल मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती, ये बड़े आसानी से साफ़ हो जाता है। गैस की जो बटनें होती हैं वो भी आप इस तरीके से साफ़ कर लें। और साफ़ होने के बाद इसको भी आप गीले कपड़े से साफ़ कर लें पहले और उसके बाद आप एक सूखे कपड़े से साफ़ करें। तो देखिए दोस्तों, हमारा गैस एकदम क्लीन हो गया है, एकदम साफ़ हो गया है, ये बिल्कुल मिरर क्लीन हो गया है। तो आप इस तरीके से गैस भी साफ़ कर लें। अब हम इसी स्प्रे से हम कबर्ड साफ़ करेंगे। तो देखिए हमारे कबर्ड कितने गंदे हो रहे हैं। डेली हम किचन में काम करते करते हम कबर्ड खोलते हैं, कुछ चीज़ें हम निकालते हैं तो हमारे कबर्ड गंदे हो जाते हैं। तो इस तरीके से काले हो जाते हैं। अगर ज़्यादा दिन तक साफ़ ना करो तो ये थोड़े काले हो जाते हैं। इनको साफ़ करने के लिए आप इस पर स्प्रे कर दें और जो बर्तन साफ़ करने का जो ग्रीन कलर का स्क्रब होता है उससे थोड़ा सा घिस दें। इसमें भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये भी आसानी से साफ़ हो जाता है। घिसने के बाद आप इनको गीले कपड़े से साफ़ करें पहले और उसके बाद आप इसी सूखे कपड़े से पोंछ दें तो आपके कबर्ड बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे। तो आप देख ही सकते हैं मैंने इतना क्लीन हो गया हमारा कबर्ड, एकदम साफ़ हो गया है। तो इस तरीके से आप अपने कबर्ड भी साफ़ कर सकते हैं। तो है ना दोस्तों ये कमाल की चीज़। तो ये अब मैं नल्स भी साफ़ करके बताऊंगी। मेरे किचन के नल साफ़ थे इसलिए मैंने उनको दिखाया नहीं। अब मैं बाथरूम का नल साफ़ करके बताऊंगी आपको। इसमें भी हम स्प्रे कर देंगे।
तो इसी तरीके से हम इसमें स्प्रे कर देंगे। तो आप देख ही सकते हैं हमारा नल गंदा हो रहा है, अभी एकदम ये बिल्कुल शाइन करने लगेगा। स्प्रे करने के बाद जो ग्रीन कलर का स्क्रब होता है उससे आप इसको थोड़ा सा घिस दें। ये देखिए कितने चमकने लगे हैं। जब आपके नल साफ़ हो जाए तो उसके बाद इसको पानी से धो लें। तो इस तरीके से पानी से धो लें। पानी से धोने के बाद आप एक सूखा कपड़ा लें और उससे इसको पोंछ दें तुरंत, नहीं तो इसमें पानी के निशान लग जाते हैं, तो इसलिए आप इसको ज़रूर पोंछें। तो आप देख ही सकते हैं हमारा नल कितना क्लीन हो गया है, एकदम साफ दिखने लगा है। ये जिसमें मैं भी दिख रही हूँ, आप ध्यान से देखेंगे तो। इससे आप और भी चीज़ें साफ़ कर सकते हैं, पर वीडियो लंबी हो जाएगी इसलिए मैंने इतनी चीज़ें साफ़ करके बताई हैं। तो आप इससे पूरा किचन बड़े आराम से साफ़ कर सकते हैं और अपना किचन एकदम क्लीन रखें, साफ़ रखें, स्वच्छ रखें। Thank you.